हेलो एवरीवन, दोस्तों मैं आपका होस्ट और दोस्त Akash all India students community में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आप लोगों के लिए एक सुनहरा अवसर है और ये अवसर आपको मिला मिला है एसएसबी में। जी हाँ दोस्तों, एसएसबी सशस्त्र सीमा बल, यहाँ पर आप लोगों को मौका मिला है। Headconstable मिनिस्ट्रियल की वैकेंसीज निकली है। एक ऐसी जॉब जो कि ऑफिस डेस्क जॉब है, आपको फील्ड में नहीं जाना है, सिंपल आपको ऑफिस में बैठ के वर्क करना है। और टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज जो यहाँ पर निकली है वो 115 वैकेंसीज है, जिसमें जनरल की 47 वैकेंसी होगी, ईडब्ल्यूएस की 11, ओबीसी की 26, एससी की 21 और एसटी की आप लोगों की 10 वैकेंसीज जो हैं यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगी। और इनमें से 10% जो वैकेंसीज हैं वो एक्स सर्विसमैन के लिए रिजर्व्ड हैं। अगर ये वैकेंसीज फिलअप नहीं होती है तो आप लोगों को मौका मिलेगा इन वैकेंसीज पर भी जाने का। तो टोटल 115 वैकेंसीज आप लोगों के लिए नोटिफिकेशन आ चुका है, फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुके हैं। अब अगर बात करें कि कब से कब तक ये फॉर्म भरा जाएंगे उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले कि आप लोगों की सैलरी कहाँ तक होगी। अगर मैं इन हैंड सैलरी की बात करूँ, फर्स्ट मंथ लगभग चालीस हज़ार के आसपास आप लोगों का जो है सैलरी होने वाला है और उसके बाद बहुत सारे अलाउंस वगैरह भी मिलते हैं, तो अच्छी खासी सैलरी यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगी। दूसरा, कौन-कौन लोग भर सकते हैं, जिनका एज 18 से 25 के बीच में है वो सभी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अगर आप लोगों ने ट्वेल्थ पास कर रखी है, आपका यहाँ पर स्पीड भी मांगा गया। अगर आप इंग्लिश में टाइपिंग करेंगे तो आपका स्पीड 35 वर्ड्स पर मिनट होना चाहिए। अगर आप हिंदी में टाइपिंग करते हैं तो आपका स्पीड 30 वर्ड्स पर मिनट होना चाहिए, ठीक है। दूसरा, एज रिलैक्सेशन के बारे में बात कर लेते हैं कि एज रिलैक्सेशन क्या हो, क्या होगा। जो एससी और एसटी से हैं उनके लिए 5 साल, ओबीसी अगर आपका सेंट्रल गवर्नमेंट का ओबीसी है तो आपको 3 साल, एक्स सर्विसमैन के लिए डिडक्शन ऑफ मिलिट्री सर्विस मतलब जिस दिन रिटायरमेंट लिया है उससे पूरी मिलिट्री सर्विस को हटाकर आप लोगों का 3 इयर्स, बाकी सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई है कि इस तरीके से आप लोगों को जो है यहाँ पर मिलेगा एज रिलैक्सेशन। वहीं पर अगर बात करें कि सबसे पहले आप लोगों का क्या होगा, दोस्तों मैं बता दूं, सबसे पहले आप लोगों का इस प्रोसेस में सबसे पहले आप लोगों का पीईटी और पीएसटी होगा, उसके बाद आप लोगों का रिटन एग्जाम जो है होगा। इस तरीके से आप लोगों को फॉर्म फिल करना है, पूरा नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं। फॉर्म जो है अवेलेबल है बहुत सारी वेबसाइट्स पर, आप वहां पर जाकर इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। उसके बाद जो आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा, इसमें 1600 मीटर की दौड़ होगी जिसके लिए टाइम होगा 6 मिनट 30 सेकंड, और फीमेल्स के लिए 800 मीटर की दौड़ होगी जिसका समय होगा 4 मिनट। ये आपको याद रखना है। जो उसको क्वालिफाई करेंगे उसके बाद आप लोगों का जो है यहाँ पर हाइट और चेस्ट बताया गया है। मेल्स का जो जनरल कैटेगरी का है 165 होगा, फीमेल्स का 155, ये आप लोगों का जनरल कैटेगरी का है। बाकी सभी का यहाँ पर बताया गया है किस किस तरीके से आप लोगों का जो है हाइट होना चाहिए।
दूसरा, सबसे पहले आप लोगों का फिजिकल होगा, उसके बाद आप लोगों का रिटन एग्जाम होगा। तुरंत सवाल होगा कि ऑफलाइन होगा कि ऑनलाइन होगा, तो आप लोगों का जो रिटन एग्जाम होगा वो ऑफलाइन होगा और ये आप लोगों का स्कूल वगैरह में जाकर होना है, जिसमें E W S, O B C और एक्स सर्विसमैन को 50% लाने होंगे 100 नंबर में से, ठीक है। और दूसरा, आपको एस सी एस टी को कम से कम 45% स्कोर करना होगा और उसके बाद मेरिट भी मैटर करता है, इतना तो आपको लाने ही होंगे पास करने के लिए। उसके बाद मेरिट पर सब कुछ डिपेंड होगा। उसके बाद आप लोगों का टाइपिंग टेस्ट होता है जि-, जिसमें आप लोगों का चेक किया जाएगा कितना आप लोगों का स्पीड है। तो दोस्तों, एक अच्छी वैकेंसीज आप लोगों का वेट कर रही है। अगर अभी तक आप लोगों ने आप लोगों को इसके बारे में नहीं मालूम था तो शायद अब आपको क्लियर हो चुका होगा। तो जल्दी से जाएं, इस फॉर्म को फिल करें। कोई भी डाउट हो नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। एक सौ बारह एक सौ पंद्रह वैकेंसीज है, मेल्स फीमेल्स दोनों के लिए है। जनरल के लिए सैंतालीस, ई डब्ल्यू एस के लिए ग्यारह, ओ बी सी के लिए छब्बीस, एस सी के लिए इक्कीस और एस टी के लिए दस। ये वैकेंसीज जो है आप लोगों की निकल चुकी है, तो जल्दी से फॉर्म भरें। और 25 साल तक, 18 से 25 साल तक के सभी कैंडिडेट्स जनरल कैटेगरी के फॉर्म भर सकते हैं। ओबीसी के लिए तीन साल का है और एससी एसटी के लिए आप लोगों का जो यहाँ पर एज रिलैक्सेशन मिलेगा वो पाँच साल का होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें। किसी भी एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन पाने के लिए सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हर एक एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन, कैसे तैयारी करनी है, कब क्या होगा, सारी जानकारी आपको यहाँ पर मिलती रहेगी। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you. जय हिंद, जय भारत।